इसके बाद यीशु गलील अर्थात तिबिरियास के झील के उस पार गए। एक विशाल जनसमूह उनके पीछे हो लिया, क्योंकि लोगों ने वे चमत्कार देखे थे जो यीशु बीमारों के लिए करते थे। यीशु पहाड़ पर चढ़े और वहां अपने शिष्यों के साथ बैठ गए। यहूदियों के फसह का पर्व निकट था। यीशु ने अपनी आंखें उठाईं और देखा कि एक विशाल जनसमूह उनकी ओर आ रहा है। उन्होंने फिलिप्पुस से कहा, हम कहां से रोटियां खरीदें ताकि लोगों को खिला सकें? उन्होंने फिलिप्पुस की परीक्षा लेने के लिए यह कहा। वे तो जानते ही थे कि वे क्या करेंगे। फिलिप्पुस ने उत्तर दिया, 200 दिनार की रोटियां भी इतनी नहीं होंगी कि हर एक को थोड़ी थोड़ी मिल सके। उनके शिष्यों में से एक शिमोन पतरस के भाई अंद्रियास ने कहा, यहां एक लड़के के पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, पर इतने लोगों के लिए ये क्या है? यीशु ने कहा, लोगों को बैठा दो। उस जगह बहुत घास थी जिस पर लोग बैठ गए। पुरुषों की संख्या लगभग 5000 थी। तब यीशु ने रोटियां लेकर धन्यवाद की प्रार्थना की और उन्हें लोगों में बंटवा दिया। मछलियां भी जितनी वे चाहते थे बांट दी गईं। जब लोग खाकर तृप्त हो गए तो यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, बचे हुए टुकड़े बटोर लो जिससे कुछ भी बर्बाद न हो। इसलिए शिष्यों ने उन्हें बटोर लिया और उन टुकड़ों से 12 टोकरे भरे जो लोगों के खाने के बाद जौ की 5 रोटियों से बच गए थे।